दोस्तों ट्रेन हमारे जिन्दगी का एक अहम हिस्सा बन चुका है हम अपनी जीवन में अधिक्तम यात्राएं आप ट्रेन में ही करते हैं दोस्तों लेकिन कभी आप जो अपने कोच में जाते हैं तो कोच के उपर एक कोट लिखा हुआता है 5 digit का, क्या आपने सोचा, वो code कै है, तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं भी बताऊंगा, कि 5 अंकों की code क्या है, दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते, train के उपर, ये 5 अंक की code दी जाती है, दोस्तों, जिसमें आपको ये 5 अंक बताया जाता है, जैसे इसका code है, आपको 98337, इ ये एर को दर्साहत है, कि किस एर में ये train बनी है, ये train, 1996 में ये बोकी आपको बनी थी, दोस्तों, उसी प्रकार, जो आखडी के 3 अंक है, 337, ये बताता है, कि ये किस तरह की बोकी है, स्लीपर है, AC बोकी है, ये किस तरह की बोकी है, जैसे आप देख सकते हैं, दोस्तों, ये आपको बताएगी आखडी की 3 संख्या है, कि ये स्लीपर बोकी है, या AC बोकी है, तो दोस्तों, आएए जानते हैं, कि आखडी के 3 संख्या हम कैसे पता करेंगे, 0, 25 से 50 के बीच अगर है, तो ये 1st AC है, 50 से 100 के बीच अगर 3 अंक की आखडी संख्या है, तो ये AC 2 टायर 101 से 1500 के बीच 3 टायर, और 150 से 200 के बीच दोस्तों, ये AC चायर कारकोर्दर साता है, उसी प्रकार, 200 से 400 के बीच अगर 3 संख्या है, 3 संख्या है, तो 2nd क्लास है, 400 से 600 के बीच दोस्तों, ये आपकी हो जाएगी, 2nd क्लास हो जाएगी, दोस्तों, हमारी ट्रेन के संख्या क्या थी आख्री संक्या दोस्तों 337 जो कि 200 से 400 के विचाती है यानि ये दोस्तों ये second class है हमारा दोस्तों उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों और आपने नही जानकारी लिए होगी अगर वीडियो अच्छे लेगे तो लाइक करें और फिर मिलते हैं नए व एंट